Hi guys, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों को मेरा ही बर्थडे का एक लुक क्रिएट करके दिखाऊंगी, तो पूरा वीडियो को देखते रहिए ताकि आप कोई भी स्टेप मिस ना कर जाओ और आप लोग को पता चले कितना इजी एंड फ्यू स्टेप से मैंने ये लुक बनाया। तो पहले मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ लोटस का मॉइस्चराइज़र, ठीक है। पूरा फेस में अप्लाई किया, उसके बाद थोड़ा मसाज कर लिया। उसके बाद मैं लोटस से ही मेरा ये लिप बाम यूज कर रही हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे यूज करूँगी इनसाइट का प्राइमर, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रहता है स्किन के लिए और मेकअप के बेस को प्रिपेयर करने के लिए, ठीक है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ वाइट टोन का क्रीम, ठीक है, जो कि एक अच्छा क्रीम है, अफोर्डेबल भी है और अवेलेबल भी है और ये अच्छा है। कोई भी ओकेशन, अब अगर आप लोग कोई हेवी मेकअप आप लोग को, को अच्छा नहीं लग रहा है तो वाइट टोन की क्रीम आप जा सकते हो। देन मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे वाइट टोन का ही loose powder to set my face very well. ये दोनों एक साथ एक अच्छा काम करता है, white tone powder and white tone cream, ये एक साथ एक अच्छा काम करता है, अच्छा एक लुक देता है फेस को, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अप्लाई कर लिया। तो उसके बाद मैंने फिर से थोड़ा powder लेके थोड़ा शेप फेस पे लाने की कोशिश किया, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई कंटूर कंसीलर नहीं यूज़ कर रही हूँ, तो powder से ही थोड़ा मैं शेप लाने की कोशिश किया। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ Etude house का eyebrow pencil, जो कि बहुत ही एक अच्छा प्रोडक्ट है मार्केट में। और ये एज यू कैन सी मेरा आईब्रोज़ बहुत ही लाइट है, तो मेरे जैसे जो भी है तो उनको उन, उन लोगों के लिए मतलब ये आईब्रोज़ पेंसिल बहुत ही अच्छा है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे Wet n Wild का एक nude eye pencil use किया था आईब्रोज़ को हाईलाइट करने के लिए। उसके बाद मैं Swiss Beauty पैलेट से पिंक कलर का एक शिमर शेड यूज किया। उसके बाद ब्राउन शेड लेकर मैं थोड़ा ब्लेंड किया, ठीक है, देख सकते हो आप लोग। उसके बाद मैं ब्लैक आई शेडोज लेकर थोड़ा विंग आई लाइनर बनाया, ओके। सो ये यहाँ पे आई लुक हो गया मेरा कंप्लीट। और ये मेरा अभी डस्ट अप किया powder को। उसके बाद थोड़ा लुक्स को अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे यूज किया फॉल्सेस, फॉल्स लैसेस, ठीक है। और ये मैं अभी यूज कर रही हूँ एड्स का एक पिंक कलर का आईलाइनर और थोड़ा हाइलाइटर भी ऐड करूँगी। तो यहाँ इसके बाद मैंने यहाँ पे यूज किया लिप लाइनर, ठीक है। तो एक अच्छा लुक देता है लिप्स को। उसके बाद Rene Fav का एक Lipstick शेड मैंने यूज किया। उसके बाद ऐड, ऐड करूँगी यहाँ पे हाइलाइटर और ब्लशर। थोड़ा मैं ब्राउन शेड से नोज को कॉन्टूर भी किया एंड में। और ये मेरा रहा final look. Hope you guys like this video. Please do subscribe this channel. Thank you for watching guys.